टॉप 3 best smartphone for video recording के लिए तो भी अगर आप video recording के लिए smartphone लेना जाते हो एंड अगर आपका budget 10,000 है इस surprise range की बात करेंगे तो सीधी बात करते हैं भाई No.3 की No.3 की बात करो No.3 पर यार मैंने रखा है Moto E7 Plus को अगर इस smartphone की बात करो तो सबसे पहले यार यह दो colors में देखने को मिल जाता है blue color में and bronze color में ठीक है blue color इसको जादा suit करता है अगर आप लीना जाते है तो भाई blue color में ली लीना आपको IPS LCD देखने को मिलेगी तो यह 10,000 के budget range में आप इतना भी expect नहीं कर सकते है कि आपको super amulet display देखने को मिले ठीक है तो आपको IPS LCD देखने को मिलेगी snapdragons 460 आपको processor देखने को मिल जाता है जो की 11 nanometer technology के साथ based है तो इसका जो processor है सच में तगड़ा देखने को मिल जाता अगर आपने gaming बगारा भी करने है आपके लिए भी perfect deal हो जाएगी ठीक है आपको dual camera देखने को मिल जाता है back side में जो की 48 map x 2 megapixel के साथ देखने को मिलता है इसका back camera सच में बहुत ही जाता सही है लेकिन आपको 8 मैं आपके अगसाद selfie देखने को मिलता है selfies इसकी बिल्कुल भी अच्छी थनी नहीं है मैं आपको फिर से repeat कर देता हूँ कि back camera सच में अच्छा है front camera इसका बिल्कुल भी अच्छा नहीं आपको देखनी को मिलता है आपको 4K वीडियो रिकॉर्डिंग ऑप्शन भी इसमें नहीं देखने को मिलता है आपको 5000 ms की बैंटरी देखने को मज़ाती प्लस आपको 10W का फास चार्जर देखने को मिल जाता है लेकिन मैंने आपको फिर से बता देखने को मिलती तो आगे बात करते हैं इसके में स्प्लेशिकेशन की थोड़ा सा मैं आपको डीपली बता देता हूँ तो यह डिस्प्ले की बात को आपको 6.5 inch आई प्रेस LCD देखने को मिल जाता है प्रसेसर की बात को स्नेप्रेकन 460 देखने को मिल जाता है जो की 11 नानमेटर टेकनोलोजी के साथ बेस दाए बैंटरी की बात को 5000 ms की बैंटरी मिल जाता है सेटीड प्लस 10 वाट का आच आज़र देखने को मिल जाता है कैमरे की बात को आपको डूअल कैमरा मिल जाता है 4E 8 Mpcs प्लस 2 Megapcs सेथी की बात करूँ आपको 8 Mpcs आपक्स सेथी मिल जाते है स्टोरेज की बातों बातों को 4 GB RAM मिल जाते है 64GB storage price की बात को 9400 के budget range में Moto E7 Plus देखने को मिल जाएगा तो यहार main specification में आपको बता दिया Moto E7 Plus के तो यहार अगर आपका budget 10,000 से भी कम है आपके लिए यह smartphone perfect deal हो सकता है जा फिर अगर आपको एक non-channel smartphone चाहिए आपके लिए perfect deal हो सकते है Moto E7 Plus आप जा सकते हैं smartphone के और लेकिन अगर आपको चाहिए से फरक नहीं बढ़ता है जो मैं आगे फून बताऊंगा वो आपके लिए perfect deal होने वाले हैं तो आँगे बात करते हैं number 2 की number 2 की बात करो number 2 पर यार मैंने रखा realme narzo 20 को तो सबसे पहले में आने वाले हैं प्लस back side में जो camera का मतलब shape है वो इसको बहुत ही ज्यादा suit रखाता है तो अगर आपको एक slim and stylish smartphone चाहिए आपके लिए perfect है अगर आपको तो अगर आप प्रोसेसर जाहिए आपके लिए perfect है अगर आपको gaming करने है multi-dasking करने है camera के recording smartphone चाहिए realme now's the 20 आपके लिए perfect deal हो सकता है अब भी बात करते है इसके main specification की थोड़ा सा deeply बता देता हूं तो यह display की बात करों को 6.5 inch HD plus display देखने को मिल जाती है जो की IPS LCD या जो की आपको 16 refresh rate के साथ देखने को मिल जाता है अप प्रोसेसर की बात करूं जितनी भी storage आप लेना जाते हो आप उसके according देख सकते हो बैटरी की बातों को 6000 ms की बैटरी मिल जाती प्लस 18 वाड का fast charge तो 6000 ms की बैटरी मतलों आपका एक दिन तो normally निकाल देगी जैसे भी यूज़ करना जाते हो हाई साइटिंग पर gaming करना जाते हो जैसे भी यूज़ क करना आप कर सकते हैं आपका एक दिन तो normally निकल जाएगा camera की बात करूं आपको 48 में अपक्सल camera मिल जाता है जो कि triple camera एक selfie की बातों को 8 में अपक्सल selfie देखने को मिल जाती है तो यार में specification मैं आपको बता दिया realme 920 के तो यार phone पूरा loaded आपको देखने को मिल जाता है phone इसका जो processor है वो सच में matter करता है 10,000 के price range में तो आप देख लेना अगर आप चाना जाते हो realme 920 आप जा सकते हो buying link में इसका description box में दिया हो है अगर आप नहीं चावड करना है आप चावड भी कर सकते हो आगे बात करते हैं number one की number one की बात करो number one पर यार मैंने रख रखा है अगर आप लिना चाहते हैं उसके बाद मैं आपको बदा देना चाहता हूं कि आपको दो साल का software अप्ग्रेड भी इस में देखने को मिल जाता है जो कि इस phone की खास है देखने को मिल जाते है गेमिंग प्रसेशर है जो की 12 ननीमेटर टेकनोलोजी के साथ बेस आपको IPS LCD मिल बात करूं आपको एपके साथ देखने को मिलेगा जो भी आप ले ना चाथ आप ले सकते हो बैटरी की बात करूं आपको फार्ग फार्ग की बैटरी मिल जाती है तो यहार मेल स्पेसिशिकेशन में आपको बता दिया मैं आपको बदा देना चाहता हूँ अपने में टापिक था जो कैमरे के कॉर्डिंग तो कैमरे के कॉर्डिंग देखा जाए मैं को मैं नोट वान जो है वह बहुत ही ज्यादा सही है यार मेगा पेचल से कोई भी मतलब फर्क बगारा नहीं पड़ता सैंसर से ज्यादा फर्क कैमरे कॉर्टी आती है जाए डिटेलिंग देता है फोटोस की वह बहुत ही ज्यादा सही अगर आप फोटोस गरा देखना चाहते हो आप गुगल कर सकते हो आपको पता चल जाएगा तो यार अगर मेरा बजड़ दस हजार होता ना तो मैं दो स्मार्टफून की और ही जाता मैं मोटो की और तो बिल्कुल भी नहीं जाता है यार मुझे उसका डिजाइन कर लोग को बगार इतना अच्छा नहीं लगा जो की सच्छा ठीक है प्राइज रेंज में इसलिए रखा बिकर आपको 48 में आप एकसल के साथ उसका कैमरा मिल जाता है बैक कैमरा सच में बहुत सब्सक्राइब मिल ते नाक्स्ट वीडियो में नहीं वीडियो के साथ तेंक यू मैं लगा जो बाद के साथ तेंक खरमपको